समस्या इस बात की नहीं कि असलील गाने वो गा रहे हैं या फिर कल्चर को बर्बाद लोग उसे अपने सर आँखों पर बैठा रहे हैं भोजपूरी में तो अलगी दुनिया है भोजपूरी में न एक हमको पता नहीं क्या संस्कारी भींता एक वो बड़ी जादे आ गया है ज संग्या की नहीं गया बर्बाद करके आचा सब दिखो समस्या इस बात की नहीं कि असलील गाने वो गा रहे हैं या फिर कल्चर को बर्बाद लोग उसे अपने सर आँखों पर बैठा रहे हैं मन सीखता देख रहे हैं जिस जगह पे अभधरता को यदी सराहना किया जाए त हम लोग कि अभी अब कल्पना करते हैं मतलब जतना में आसकर एवोर्ड होता है न बोलिवुड का जतना में वो एक दिन का फंक्सें करते हैं उतना में इनकी फीलिम बन जाती है हमको सबसे ज़्यादे वह बिहार के नाते पर जब हम फिल्म सिटी में गए थे तो फिल्म तो हमको देखके मुस्कुराने लगे और हमको एक बात बोले ना बहुत तकलीफ हुआ सुनके, कहें कि भोजपूरी फिल्म इंडिस्ट्री एक बड़े लेबल कारकेस्टा है, बताइए एक डिरेक्टर जो वहां पर बैठा हुआ है, वो क्या कहता है, फिल्म इंडस्ट्री है कि बड़े लेबल कारकेस्टा है, हम चूप हो गए, कहीं हो नाच देना है, आपका लगता है, अपने गाउं में चौकी बिछा कि अमिताब बचन को नचा दीजेगा, क्या कहें हम चूप चप रहो गए, भई हम कहां से हैं, और उन्होंने कहा कि खांसर देखिए, का भोजपुरी ऐसा कर पाएगा, हम चूप हो गए, क्या बोल सकते हैं, सर, वोलीवूड में भी असलीलता है, मतलब वो अधा नंगा है तो तुम पूरा नंगा हो जाओगे, मतलब उसके, मतलब किसी के गंजी में दू को छेदे, मन के चूल किसी के गंजी में चार को छेद फूस हो कहा है, मतलब आदा हो गारे गुमरें तुम गजब बात है, यह तो लाजीक नहीं है, मतलब हो नंगया है, अगर आप से कोई का रहाए कि यहां कचड़ा लगा है, तो कह एगा है, हट जब अपना धुल भूल लीजेगा जी, इक भूंस यहां नीचे लोट लोग त अजो असलीलता जो बॉलिवुड में कह रहे हैं ना उन वो रिजेक्टेड हो गई है नीचे लेवल पे क्योंकि वो अपने कला के दम पे अपनी फिल्मों के दम पे अब वो हीरो हीरोई नहीं उपर बढ़ पा रहे हैं तो मजबूरी बस अब उनको एक ही रास्ता है असलीलता सँना या मजबूरी बस असलीलता सो किया मजबूरी बस असलीलता